गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, आप सभी का क्लास थ्री में हिंदी विषय पर स्वागत है। आज हम लोग पाठ आठ, पाठ का नाम है रेल का इंजन। इस पाठ की पढ़ाई हम लोग करेंगे। रेल का इंजन का आविष्कार जॉर्ज स्टीफेंसन ने किया। रेल का इंजन का आविष्कार जॉर्ज स्टीफेंसन ने किस प्रकार से किया, ये हम लोग इस पाठ में पढ़ेंगे। इंग्लैंड में जेम्स वाट नाम का एक गरीब लड़का रहता था। पढ़ाई में उसकी अधिक रुचि नहीं थी, किंतु अन्य कामों में उसे ज़्यादा आनंद आता था। एक दिन जेम्स चाय पीने की इच्छा से रसोई घर में गया। उसकी चाची ने चूल्हे पर पहले से ही केतली में पानी रखा हुआ था। उसने देखा कि पानी उबल रहा है। उसके साथ ही केतली का ढक्कन बार बार उठता गिरता था। वह बड़े आश्चर्य से केतली की ओर देखने लगा। अब तो वह जाकर चूल्हे के पास बैठ गया और बड़े ध्यान से केतली के ढक्कन का उठना गिरना देखता रहा। भाप ढक्कन को उठा देती और केतली से बाहर निकल जाती, तब ढक्कन गिर पड़ता। इस प्रकार उठते गिरते ढक्कन को देखने में वह इतना लीन हो गया कि चाय पीना ही भूल गया। जेम्स केतली में उबलते हुए पानी की शक्ति को बेसुध सा देख रहा था। तभी उसकी चाची वहाँ आई और उसे डांटते हुए बोली, जेम्स तू बड़ा निकम्मा है, चल कुछ पढ़ लिख ले। इस तरह केतली को क्या देख रहा है? जेम्स चाची की बात को अनसुनी करके बड़े ध्यान से केतली की ओर देखता रहा। वह सोचने लगा, भाप में जरूर कोई शक्ति है जो ढक्कन को ऊपर उठा देती है। उसने ढक्कन के ऊपर लकड़ी का एक टुकड़ा रख दिया। थोड़ी देर तक तो ढक्कन दबा रहा, फिर बड़ी तेजी से ढक्कन उड़कर नीचे गिर पड़ा और ढेर सारी भाप बाहर निकल गई। अब जेम्स समझ गया कि भाप में अवश्य ही बड़ी शक्ति है। उसे एक नई जानकारी मिली। वह खुशी से उछल पड़ा। वह सोचता रहा कि छोटी सी केतली में थोड़ी सी भाप बनने से ढक्कन गिर सकता है तो यदि बड़े बर्तन में पानी उबाला जाए तो भाप भी ज़्यादा बनेगी और उसकी शक्ति भी अधिक होगी। इससे बड़ा ढक्कन भी गिर सकता है। उसके मन में विचार आया कि क्या इस शक्ति से इंजन चलाया जा सकता है। दिन रात वह भाप की शक्ति के पीछे पड़ा रहता, हमेशा कुछ न कुछ प्रयोग करता रहता। अंत में वह भाप का इंजन तैयार करने की कोशिश करने लगा। इस तरह कितने ही दिन महीने बीत गए। जेम्स का प्रयोग चलता रहा। अंत में जेम्स को सफलता मिली। उसने भाप का इंजन बना लिया। भाप की शक्ति से इंजन के पहिए घूमे, कारखाने चले। जेम्स खुशी से नाच उठा। तो बच्चों, इंजन, भाप का इंजन जॉर्ज स्टीफेंसन ने बना लिया। जेम्स का इंजन गाड़ी खींचने वाला इंजन नहीं था। इस इंजन से खान से कोयला निकालने और पानी खींचने का काम लिया जाने लगा। कुछ दिनों बाद पटरियों पर चलने वाले इंजन को बनाने की कोशिश होने लगी। पटरियों पर चलने वाला इंजन जॉर्ज स्टीफेंसन ने बनाया। पहले तो यह इंजन मालगाड़ी में लगता था, किंतु स्टीफेंसन ने इस इंजन में फिर सुधार किया और इसे सवारी गाड़ी खींचने के योग्य बना दिया। पहली सवारी गाड़ी में छह सौ मुसाफिर बैठे थे और इसमें माल के छह डिब्बे थे। इस गाड़ी की रफ्तार 20 किलोमीटर प्रति घंटा थी। इसे देखकर लोगों को बड़ा आश्चर्य हुआ। भारतवर्ष में सर्वप्रथम रेल मुंबई से थाने के बीच 10 अप्रैल अठारह को चलाई गई थी। इस प्रकार जेम्स वाट ने भाप की शक्ति का प्रयोग करना सिखाया और जॉर्ज स्टीफेंसन ने इस शक्ति से चलने वाली रेलगाड़ी के इंजन का आविष्कार किया। अब हम रेलगाड़ी के द्वारा दूर दूर तक आसानी से आ जा सकते हैं। इसके लिए हम हमेशा उनके आभारी रहेंगे। तो बच्चों, आप लोग को समझ में आया होगा कि किस प्रकार से जॉर्ज स्टीफेंसन ने भाप से इंजन बनाया। तो बच्चों, अब आप लोग को इस पाठ को अच्छा से पढ़ना है। Thank you.